हेलो प्यारे बच्चों, मैं doctor Bharat Lal Meena, LBS government college Kotputli, सह आचार्य राजनीति विज्ञान। बच्चों, मैं आज आपके समक्ष बीए पार्ट द्वितीय के प्रथम प्रश्न पत्र प्रमुख राज व्यवस्थाओं के अंतर्गत ब्रिटिश संविधान में संविधान के अभिसमय अथवा वैधानिक परंपराएं पर चर्चा करना चाह रहा हूँ। दूसरा लेसन है, देखो बच्चों, कानून की सूखी हड्डियों के ऊपर अभिसमय मानो मूल ढांचे पर मांस रूपी आवरण है। इनसे कानूनी संविधान कार्य रूप में लाया जाता है और वे इसे निरंतर विकसित विचारों के साथ रखते हैं। संविधान के अभिसमय अथवा वैधानिक परंपराएं जिन्हें मिल ने संविधान के अलिखित नियम, डाइसी ने संवैधानिक अभि अधिसमय और एंसन ने संवैधानिक परंपराओं की संज्ञा दी। ब्रिटिश संविधान के विभिन्न स्रोतों में न केवल एक वरन सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत हैं। ब्रिटिश संविधान को बहुत अधिक सीमा तक अभिसमयों पर आधारित संविधान ही कहा जा सकता है। अभिसमय का तात्पर्य, प्रोफेसर डाइसी का मत है कि अभिसमय संविधान संबंधी नैतिकता के आदेश हैं। उन्होंने इसकी पूर्ण परिभाषा देते हुए कहा है कि संविधान के अभिसमय वे रीति रिवाज अथवा समझौते हैं जिनके अनुसार पूर्ण प्रभुत्व संपन्न विधानमंडल के विभिन्न अंगों को अपने विवेकाधारित अधिकारों का प्रयोग करना चाहिए, चाहे वे सम्राट के परमाधिकार हो या पार्लियामेंट के विशेषाधिकार। प्रोफेसर आग के अनुसार अभिसमय उन समझौतों, आदतों या प्रथाओं से मिलकर बनते हैं जो राजनीतिक नैतिकता के नियम मात्र होने पर भी बड़ी से बड़ी सार्वजनिक सत्ताओं के दिन प्रतिदिन के संबंधों और गतिविधियों के अधिकांश भाग का नियमन करते हैं। <clears throat> अभिसमय के लक्षण। प्रोफेसर आग, प्रोफेसर डाइसी और अन्य लेखकों द्वारा अभिसमय की जो परिभाषाएं दी गई है उनके आधार पर अभिसमय के तीन लक्षण बताए जाते हैं जो निम्न प्रकार हैं। अभिसमयों का स्रोत संसद की कानून निर्मात्री शक्ति न होकर प्रथाएं होती है। जब वे प्रथाएं धीरे धीरे प्रयोग में आते आते अपनी उपयोगिता के आधार पर प्रशासन में स्थायित्व प्राप्त कर लेती है तभी उनका रूप अभिसमयों का होता है। दूसरा पॉइंट है, अभिसमयों का पालन कानून या न्यायिक मान्यता के कारण नहीं किया जाता, वरन उनका पालन तो लोकमत, पारस्परिक सहमति और उपयोगिता के कारण किया जाता है। तीसरा है, अभिसमयों को कानूनी या न्यायिक मान्यता प्राप्त न होने पर भी व्यवहार में अभिसमयों को कानून जैसी पवित्रता प्राप्त होती है और उनका कानूनों के समान ही पालन किया जाता है। कानून और अभिसमय में भेद।
व्यवहारिक प्रशासन के क्षेत्र में यद्यपि अभिसमयों का कानून की भांति ही पालन किया जाता है, लेकिन कानून और अभिसमय में महत्वपूर्ण भेद होता है और अभिसमय की प्रकृति को समझने के लिए इसे जान लिया जाना चाहिए। कानून और अभिसमय में निम्न प्रकार के भेद किए जा सकते हैं। रूप के आधार पर कानून लिखित रूप में होते हैं, अभिसमय अलिखित रूप में होते हैं। इनके स्वरूप का ये भेद एक अन्य भेद के कारण बना है, वह यह कि कानून लिखित होने के कारण सर्वविदित होते हैं और उन्हें सभी जानते हैं, किंतु अभिसमयों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए अपेक्षाकृत जागरूकता की आवश्यकता होती है। निर्माण के आधार पर कानून किसी कानून निर्मात्री सत्ता की इच्छा के परिणाम होते हैं, जिनका निर्माण एक विशेष पद्धति को अपनाकर किया जाता है। अभिसमय उदाहरण या व्यवहार के परिणाम होते हैं, जब एक विशेष प्रकार का व्यवहार अपनाया जाता है और वह और यह व्यवहार उपयोगी सिद्ध होता है तो कालांतर में यह अभिसमय का स्थान प्राप्त कर लेता है। निश्चितता के आधार पर कानून में निश्चितता का भाव होता है और उन्हें एक विशेष समय में लागू किया जाता है। अभिसमय अस्पष्ट और अनिश्चित होते हैं और उन्हें लागू किए जाने का कोई विशेष समय नहीं होता। एक विशेष प्रकार के व्यवहार ने अभिसमय का रूप प्राप्त कर लिया है अथवा नहीं, इसके संबंध में अनेक बार वाद विवाद भी किया जाता है। स्वीकृति के आधार पर कानून के पीछे राज्य की प्रभुत्व शक्ति का दबाव होता है और इन्हें न्यायिक संरक्षण प्राप्त होता है। व्यक्ति के लिए कानून का पालन करना अनिवार्य होता है और अवज्ञा करने पर वह दंड का भागी होता है, लेकिन अभिसमय का पालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है और उल्लंघन करने पर व्यक्ति को दंडित नहीं किया जा सकता है। इस कारण इस प्रकार कानून के पीछे वैधानिक शक्ति का बल होता है, अभिसमय के पीछे मात्र नैतिक शक्ति का। इस कारण अभिसमय को राजनीतिक नैतिकता के नियम मात्र कहा जाता है। कानून और अभिसमय के उपयुक्त भेद मात्र सैद्धांतिक ही है। जहाँ तक व्यवहार का संबंध है, ब्रिटेन में अभिसमय का कानून के समान ही पालन किया जाता है। जेनिंग्स इस संबंध में ठीक ही लिखते हैं कि क्या कानून और क्या अभिसमय, यह मुख्यतः पारिभाषिक प्रश्न है। इनके उत्तर केवल उन्हीं को ज्ञात है जिनका कार्य उन्हें ज्ञात करना है। जनसाधारण के लिए इस बात का कि कोई नियम न्यायिक अधिकारियों द्वारा मान्य है या नहीं, कोई विशेष महत्व नहीं होता। अभिसमय और कानून एक दूसरे के पूरक हैं। अभिसमय और कानून में उपयुक्त कुछ भेद होते हुए भी अभिसमय न तो कानून के प्रतिद्वंदी होते हैं और न ही कानून का स्थान लेना चाहते हैं। अभिसमय तो कानून के पूरक होते हैं। अभिसमय कानून के अंतरालों को भरते हैं तथा उन्हें समय के अनुकूल बनाने में सहायक होते हैं। अभिसमय और कानून दोनों का एक ही लक्ष्य है, राज व्यवस्था का सुचारू संचालन।
अभिसमयों का वर्गीकरण, राजपद से संबंधित अभिसमय। ब्रिटिश संविधान के सभी अभिसमयों को पूरी सूची देना संभव नहीं है। इनमें से प्रमुख अभिसमय इस प्रकार हैं। पहला है, सम्राट अपने मंत्रियों के परामर्श से ही कार्य करता है। सम्राट लोक सदन के बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता है। अभिसमय के ही आधार पर सम्राट ब्रिटिश मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता नहीं करता। सिद्धांत में सम्राट को अधिकार प्राप्त है कि वह लोक सदन को भंग कर दे, लेकिन ये परंपरा स्थापित हो गई है कि सम्राट अपने इस अधिकार का प्रयोग प्रधानमंत्री के परामर्श से ही करेगा। पदासीन प्रधानमंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित हो जाने पर सम्राट विरोधी दल के नेता को प्रधानमंत्री पद ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता है। मंत्रिमंडल से संबंधित अभिसमय। अभिसमय के अनुसार सम्राट के मंत्रियों के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है। संसद में किसी महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर पराजित हो जाने पर मंत्रिमंडल या तो त्यागपत्र दे दे या प्रधानमंत्री सम्राट को परामर्श दे दे कि उसके द्वारा लोक सदन को विघटित कर दिया गया, कर दिया जाए। अभिसमय के अनुसार ही किसी कम महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर लोक सदन में पराजित हो जाने पर मंत्रिमंडल के लिए पद त्याग करना आवश्यक नहीं है। यह भी अभिसमय ही है कि मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से लोक सदन के प्रति उत्तरदायी होता है। यदि लोक सदन किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित कर दे तो भी समस्त मंत्रिमंडल को त्यागपत्र देना होता है। सामान्यतः प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल के सभी सदस्यों को अपने ही राजनीतिक दल में से लेता है और अपने सहयोगियों के चुनाव में प्रधानमंत्री स्वतंत्र होता है। <clears throat> विधायी प्रक्रिया और संसद के दोनों सदनों के पारस्परिक संबंधों के विषय में अभिसमय। संसद के दोनों सदन होंगे लोक सदन और लार्ड सभा। ये बात अभिसमय पर आधारित है। सम्राट वर्ष में एक बार संसद का अधिवेशन अवश्य ही बुलाते हैं, बुलाएँ और संसद के प्रथम अधिवेशन से दूसरे अधिवेशन के बीच एक वर्ष से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। लोक सदन के अध्यक्ष स्पीकर के संबंध में परंपरा है कि अध्यक्ष पद के लिए खड़े होने के पूर्व उसे अपने राजनीतिक दल की सदस्यता त्याग देनी चाहिए। निर्वाचन से पूर्व लोक सदन का अध्यक्ष निर्विरोध चुन लिया जाता है और वह जब तक चाहे लोक सदन का अध्यक्ष रह सकता है। प्रत्येक विधेयक में तीन वाचन हो चुकने के बाद ही उस पर सदन में मतदान हो सकता है। जब सरकारी पक्ष की ओर से भाषण हो चुका है, तब विरोधी पक्ष की ओर से एक भाषण होता है। वस्तुतः सम्राट के विरोधी पक्ष का समस्त विचार अभिसमय का ही परिणाम है।
लोक प्रभुत्व के सिद्धांत पर आधारित अभिसमय। कुछ अभिसमय ऐसे भी हैं जिनका उद्देश्य शासक के कार्यों और निर्वाचकों के निर्णय के बीच सामंजस्य स्थापित करना है। इस संबंध में एक अभिसमय यह है कि शासन द्वारा किसी महत्वपूर्ण और विवादग्रस्त विषय पर उस समय तक विधेयक प्रस्तुत नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि उसने ऐसा करने के लिए निर्वाचकों के आदेश न प्राप्त कर लिए हों। 1911 में संसदीय अधिनियम के आधार पर लॉर्ड सभा की शक्तियों में कटौती करने के पूर्व लॉयड जॉर्ज की उदार दलीय सरकार ने 1910 के चुनाव में इस विषय पर जनता का स्पष्ट आदेश प्राप्त किया था। आदेश अभिसमय की ये बात लोक प्रभुत्व की धारणा पर आधारित है। लोक प्रभुत्व के सिद्धांत पर ही आधारित एक अन्य अभिसमय है कि जब मंत्रिमंडल निर्वाचकों से अपील करता है और निर्वाचकों का निर्णय मंत्रिमंडल के प्रतिकूल होता है, तब मंत्रिमंडल को अपने पद से त्यागपत्र दे देना चाहिए। प्रधानमंत्री सम्राट से दूसरी बार लोक सदन के विघटन की सिफारिश नहीं कर सकता। अभिसमयों के पीछे अनुशक्ति या अभिसमयों का पालन क्यों किया जाता है? अभिसमय न तो कानून निर्मात्री सभा की इच्छा का परिणाम होते हैं, न ही इन्हें न्यायिक मान्यता प्राप्त होती है। ऐसी स्थिति में स्वाभाविक रूप से प्रश्न उपस्थित होता है कि अभिसमयों का पालन क्यों किया जाता है। ब्रिटिश संविधान के प्रसिद्ध लेखकों प्रोफेसर डाइसी, प्रोफेसर लावेस लास्की द्वारा इस प्रश्न पर विचार कर अपने मत प्रतिपादित किया है। डाइसी, प्रोफेसर डाइसी का मत है कि अभिसमय और कानून परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं। यदि किसी अभिसमय का उल्लंघन किया जाता है तो इससे कानून का उल्लंघन हो जाता है या इस उल्लंघन से कानून को क्षति पहुंचती है, क्योंकि कानून का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, अतः अभिसमयों का पालन करना ही होता है। धन्यवाद बच्चों। अगले वीडियो में इसमें जो अन्य प्रोफेसर विद्वानों ने अभिसमयों पर अपने विचार प्रकट किए हैं उसके बारे में बताऊंगा। धन्यवाद।